नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।
नमस्कार, मैं हूं अनिल पांडे। SW 24 news Madhyapradesh पर आपके पसंदीदा कार्यक्रम नेताजी हाजिर हो में आप सभी दर्शकों का हम स्वागत करते हैं। इस समय हम खरगोन मेडिकल कॉलेज को लेकर लंबी चर्चाएं कर रहे हैं। नित हमारे नए मेहमान आते हैं और इसी विषय को लेकर अपने विचार प्रकट करते हैं। साथ ही उन विचारों में वो प्रश्न भी छुपे होते हैं जिन्हें आम जनता जानना चाह रही है। आज के हमारे कार्यक्रम में दो शिक्षा क्षेत्र से जुड़े हुए विद्वान हमारे बीच मेहमान हैं। उनका सबसे पहले हम परिचय करवा दें। हमारे बीच हैं बीकेजी कोचिंग क्लासेस, जो कि खरगोन जिला ही नहीं, निमाड़ क्षेत्र ही नहीं, मध्यप्रदेश में एक अपना वर्चस्व कायम कर चुकी है कोचिंग के स्तर पर। उसके डायरेक्टर श्री हरिओम गुप्ता जी हमारे बीच मौजूद हैं, हम उनका स्वागत करते हैं। हमारे दूसरे मेहमान हैं सनराइज एग्रीकल्चर कोचिंग क्लासेस के अमित राणे जी, जो किसी नाम के आ, मैं कहूँगा कि उनको आवश्यकता नहीं है उनका परिचय देने की, क्योंकि विभिन्न क्षेत्रों में उनका जो सेवा कार्य रहा, उनकी जो सहभागिता रही, उससे वो जाने जाते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि हम इस एपिसोड में भी बात करेंगे मेडिकल कॉलेज स्थापना को लेकर। खरगोन जिला मुख्यालय पर एक बड़ा जन आंदोलन तैयार हो रहा है इसके लिए, और कई हमारे जो मेहमान आए उन्होंने भी इसको अपना समर्थन दिया है। और बताया जा रहा है कि कोरोना के बाद एक बड़ी मुहिम चलाई जाएगी जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर। मेडिकल कॉलेज क्या है, खरगोन जिले में या जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज आने से उसका क्या लाभ हो सकेगा? हरिओम गुप्ता जी, आप शिक्षा क्षेत्र से जुड़े हुए हैं और एक लंबा अनुभव है आपका। प्रदेश में जो मेडिकल कॉलेजेस की स्थिति है और जो उसका इतिहास है वो हम आपसे सुनना चाहेंगे, और साथ ही हम ये भी जानना चाहेंगे उस स्थिति में खरगोन जिले पर, जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर जो संघर्ष चल रहा है, इसकी अंततोगत्वा क्या परिणति होती है। हम तो यही शुभकामना देंगे इसमें सफलता मिले और निसंदेह मिलेगी, लेकिन फिर भी जो रुकावटें आने आ, आ सकती हैं वो क्या है?
सर्वप्रथम SW 24 के न्यूज़ चैनल के सभी साथियों को मेरी ओर से धन्यवाद, thank you कि आप लोगों ने हमें इनवाइट किया इस ज्वलंत मुद्दे पर अपने विचार रखने के लिए। देखिए, मेडिकल कॉलेज का जो इतिहास है वो एमपी का एक गौरवशाली इतिहास है। आपको मैं बताना चाहूँगा कि एशिया का सबसे पहला मेडिकल स्कूल, जो आजकल मेडिकल कॉलेज के नाम पे जाने जाते हैं, एशिया का सबसे बड़ा मेडिकल स्कूल इंदौर में था और वो 1878 में स्टार्ट हुआ था।
देश की आज़ादी के पहले दो मेडिकल कॉलेज बने हैं, एक इंदौर का है और एक ग्वालियर का है। देश की आज़ादी के बाद मध्यप्रदेश में तीन मेडिकल कॉलेज 2005 से पहले बने हैं। मतलब हम अगर 2005 से पहले की बात करें तो मध्यप्रदेश में पांच मेडिकल कॉलेज थे और ये पांचों बड़ी सिटियों में है, इंदौर, भोपाल, जबलपुर, ग्वालियर, ऐसी जगहों पर है। क्या कारण है इनको बड़ी सिटियों में खोला गया, आप उस पर विचार करेंगे थोड़ी देर बाद मेरे विचारों के साथ। फिर बाद में 2005 के बाद सरकारों में परिवर्तन हुआ, दोनों ही पक्ष की सरकारों ने और सपोर्ट किया और फिर 2005 के बाद दो मेडिकल कॉलेज खुले, 2007 में एक खुला और 2012 में एम्स को परमिशन मिली और एम्स भोपाल स्टार्ट हुआ। 2018 और 19 का जो सत्र रहा वो हमारे लिए बहुत लक्की रहा है मध्यप्रदेश के लिए, और सात मेडिकल कॉलेज इन दो सालों में हमारे यहाँ खुले हैं। इसके लिए हम सेंटर गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, पक्ष विपक्ष सभी पार्टियों को धन्यवाद देंगे कि हमारे मध्यप्रदेश को मेडिकल के क्षेत्र में आगे लेके गए। साथ ही साथ अभी 22-23 के बीच में छह मेडिकल कॉलेज और परमिटेड हुए हैं जो खुलने जा रहे हैं। दुख की बात यह है कि 22-23 में खरगोन में भी खुलने वाला था, परंतु राजनीति की भेंट चढ़ गया हमारा खरगोन का मेडिकल कॉलेज। पक्ष विपक्ष हमारे यहाँ चाहिए, वहां चाहिए, खरगोन में होना चाहिए, महेश्वर में होना चाहिए, इन विवादों के बीच में उलझकर हमारा कॉलेज हमसे छूटा छूट गया। कुल मिलाकर देखें तो ऐसा क्यों हुआ, इस पर मैं नहीं जाऊंगा। खरगोन में मेडिकल कॉलेज क्यों होना चाहिए, मैं अपने विचार वो रखना चाहूंगा। सबसे पहली बात होती है कि जो डॉक्टर बनता है उसको प्रैक्टिस के लिए प्लेटफॉर्म मिलना चाहिए। इंदौर के, आप खरगोन के अधिकांश डॉक्टर्स को देखोगे जो फेमस हैं, उन सभी को देखोगे वो इंदौर के मेडिकल कॉलेज से निकले, क्योंकि उनको होलकर जैसे और बड़े हॉस्पिटल, एमवाई जैसे हॉस्पिटलों में प्रैक्टिस करने को मिला है। जब तक जो डॉक्टर फाइनल ईयर में आता है उसको प्रैक्टिस करने के लिए बड़ा हॉस्पिटल नहीं मिलेगा, तब तक वो परफेक्ट डॉक्टर नहीं बन सकता। और अगर ये हॉस्पिटल ना हो तो डॉक्टर की डिग्री कोई मतलब की नहीं है। अभी राजनीति के चलते खरगोन का मेडिकल कॉलेज किसी कारण मंडलेश्वर शिफ्ट करने की बातें होती। क्या मंडलेश्वर में कोई बड़ा हॉस्पिटल है? इस लेवल का हॉस्पिटल है जो खरगोन में है? जो डॉक्टर बन के निकलेंगे क्या वो प्रैक्टिस कर पाएंगे? केवल किताबी नॉलेज लेके निकलेंगे?
क्योंकि डॉक्टरी पेशा किताबी नॉलेज से कई गुना ज्यादा प्रैक्टिस पे डिपेंड करता है। और मैं जानता हूं और मैं समझता हूं इस चीज को कि जब तक स्टूडेंट्स को फाइनली प्रैक्टिकल ना करने को मिले तब तक वो कुछ भी सक्सेसफुल डॉक्टर नहीं कहलाएगा। मेरी यही विनती रहेगी विपक्ष पक्ष दोनों के नेताओं से कि आप हॉस्पिटल के साथ साथ मेडिकल कॉलेज को देखें कि कहाँ हॉस्पिटल बड़ा है, कहाँ पेशेंट्स ज़्यादा आएंगे, कहाँ बच्चे ज़्यादा प्रैक्टिस कर पाएंगे। हमें इन बातों पे ध्यान देना चाहिए, ना कि हमारे क्षेत्र में आ जाए, हमारे क्षेत्र में आ जाए। क्षेत्र बात की बात है, जिला आपका भी है। अगर हम रेस्पेक्टेड साधु मैम से कहें कि मैम ये जिला आपका है, हम आपके हैं, हम आपसे पराये नहीं हैं। सेम टू सेम जितने भी हमारे जिले के सांसद है, विधायक है, सभी से हमारा रिक्वेस्ट है कि ये जिले के विकास की ओर आगे बढ़े। एक पर्टिकुलर क्षेत्र को, हमारे विधानसभा क्षेत्र को हम आगे ले चलें, वहां तक सीमित ना रखें। और विगत कई सालों से यही होता आया है। तो मैं यही कहूंगा कि जो मेडिकल कॉलेज खुलना चाहिए वो प्रैक्टिस के कारण, जहां प्रैक्टिस ज्यादा हो सकती है वो है खरगोन। ऑलरेडी यहां से भगवानपुरा, भगियापुर, धुलकोट, काबरी, खरगोन, सेगांव सबकी अप्रोच बहुत पास में है, जबकि मंडलेश्वर यहां से सब दूर हो जाएगा। तो पेशेंट सबसे क्लोजेस्ट पॉइंट खरगोन पर आएगा और खरगोन में अगर वो खुलेगा तो सबसे ज्यादा प्रैक्टिस के लिए प्लेटफॉर्म मिलेगा। तो मैं पुनः कहूंगा कि मेरा विचार यही है और इच्छाएं भी यही है कि ये प्लेटफॉर्म जो बनना चाह रहा है मेडिकल कॉलेज का, वो खरगोन में बने।
हरिओम जी, आपने बहुत ही अच्छी बात कही और आपने जो हिस्ट्री बताई मेडिकल कॉलेजेस की मध्यप्रदेश में स्थापना को लेकर, तो हम सही है 2005 के बाद ही हम हमने एक रफ्तार पकड़ी है प्रदेश में मेडिकल कॉलेजेस की स्थापना को लेकर। और आपने जहाँ तक राजनीति की बात कही कि इसमें जो राजनीति है उसने सकारात्मक होकर इस दिशा में काम करना चाहिए कि जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज की जल्द से जल्द और निर, निर्विवाद रूप से स्थापना हो सके। लेकिन कई हमारे यहाँ मेहमान आते हैं, वो कहते भी हैं कि इसको राजनीति से दूर रखो, दूर रखो, लेकिन हम जानते हैं कि प्रजातंत्र में जो अंतिम पब्लिक की मांग है या ठीक है जन आंदोलन है, उसका प्रेशर है, लेकिन आखिरकार स्वीकृति तो वहीं से होना है, शासन के द्वारा ही। हाँ अमित जी, मैं इसी चीज़ को लेकर से आपसे पूछना चाहूँगा कि अभी कुछ ही दिनों पहले मैंने एक पत्र देखा सेंट्रल हेल्थ मिनिस्ट्री का, उसमें स्पष्ट रूप से लिखा गया है, केंद्र के द्वारा लिखा गया है, स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा कि खरगोन जिले के मह, महेश्वर में ये मेडिकल कॉलेज स्वीकृत किया जाता है। मतलब इसमें एक बहुत बहुत लंबी एक राजनीतिक एक जाल बुना गया है। भाजपा कांग्रेस को दोषी ठहरा रही, कांग्रेस भाजपा को दोषी ठहरा रही, और आज भी जब आम जनता ये मांग कर रही है जनप्रतिनिधियों से, वो सत्ता के सत्ता पक्ष के विपक्ष से, कि भाई आप लोग हमको जवाब दीजिए, भाई स्पष्ट जवाब दीजिए कि आखिरकार कब तक हमारी मांगें स्वीकृत होगी, लेकिन फिर भी आरोप प्रत्यारोप का जो दौर है वो गाहे बगाहे चल ही रहा है।
जी पांडे जी, सब सर्वप्रथम मैं अपनी आपके इस प्रश्न का जवाब देने के पूर्व सहृदय SW 24 team को आभार व्यक्त करना चाहूँगा, जिन्होंने इतना संवेदनशील और परम आवश्यक व्यक्तियों के लिए सबसे जो परम आवश्यक मुद्दा है उसको उठाया। बात करते हैं अब आपके प्रश्न के ऊपर। आदरणीय, सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि ये मुहिम क्यों चल रही है, इसकी आवश्यकता क्यों रही, क्यों पड़ रही है हमें इसकी आवश्यकता। जैसा कि आपको और हम सभी को ये विदित है कि हमारा पूरा विश्व एक बहुत बड़ी वैश्विक महामारी से सफ़र कर रहा है, गुजर रहा है और हम उससे जूझ रहे हैं। इसका बहुत बड़ा असर भारत और हमारे खरगोन जिले पर भी पड़ा। किसी एक तहसील में मेडिकल कॉलेज खोला जाना ये बहुत पहले का विषय था, लेकिन आज ये मुद्दा या जन आंदोलन क्यों बन रहा है? क्योंकि आपने और हमने इस वैश्विक महामारी में अपनों को खोया है। क्यों हुआ ऐसा? ऐसा सिर्फ इसलिए हुआ क्योंकि मूलभूत चिकित्सक सुविधाएं, जो चिकित्सीय सुविधाएं हमें उपलब्ध होनी चाहिए थी, वो अंतिम व्यक्ति तक नहीं पहुंच पाई। इस वैश्विक महामारी के दौर में जब हम खरगोन के चिकित्सा चिकित्सक में जब हम हॉस्पिटल में गए, चिकित्सालय में गए, तो चिकित्सालय में देखने पर हमको पता चला कि ऑक्सीजन जो कि हमारे लिए महत्वपूर्ण है और ऐसे कई मेडिकली इक्विपमेंट्स जिसकी आवश्यकता हमें होती है वो हमारे चिकित्सालय से नदारद थे। तो सबसे पहले तो सभी को ये समझना होगा कि इसे जन आंदोलन इसलिए बनाया जाए क्योंकि ये केवल एक कॉलेज नहीं है, यहाँ पर केवल कुछ विद्यार्थी अध्ययन नहीं करेंगे, यहाँ पर पढ़ने वाला प्रत्येक विद्यार्थी प्रयोग के तौर पर प्रति व्यक्ति को बीमारियों से, रोगों से बचने के लिए वो चिकित्सा उपलब्ध कराएगा। वह विद्यार्थी जो प्रथम वर्ष से अंतिम वर्ष तक अध्ययन करेगा मेडिकल कॉलेज में, वह रोगियों को उपचार सुविधा मुहैया कराएगा और ऐसी एपिडेमिक अभी और आगे भी आने की संभावनाएं प्रबल है। तो हमें सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि मेडिकल कॉलेज आना अर्थात हमारे ज़िले के लिए एक बहुत बड़ी सुविधा उपलब्ध कराना है। आपके प्रश्न की ओर फिर लौटता हूं मैं। आपने मुझसे प्रश्न बहुत अच्छा किया कि अंततः हम लोग जानते हैं कि अंततः हालांकि ये जन आंदोलन बनेगा तो हम तो सिर्फ यही चाहते हैं कि कहीं ना कहीं हमारी सरकार जो कि प्रजा पर निर्भर है, वैसे तो देखिए पांडे जी आप भी मेरी बात से सहमत होंगे कि ये एक ऐसी मूलभूत आवश्यकता है, ये हमारे अधिकार की बात है कि इसके लिए हमें जन आंदोलन भी नहीं करना चाहिए, इसकी सुविधा हमें मिलना ही चाहिए।
निसंदेह ये जनप्रतिनिधियों की जिम्मेदारी होती है कि वो स्थानीय जो जनता है उसका ध्यान रखे, और उन्होंने कभी रखा नहीं, यही देखने में आ रहा
जी। जी, मैं भी वही कहना चाहता हूँ कि बिना जन आंदोलन के इसे स्वतः सरकार ने, जो भी वर्तमान में हमारी सरकार है, इसके पहले भी भूतपूर्व की बात करें या वर्तमान की बात करें, वास्तविकता यही है कि अंत समय में अंतिम व्यक्ति जो प्रजा है उसे ही तकलीफ उठानी पड़ती है। तो इसीलिए इसे जन आंदोलन के रूप में लेना होगा और प्रत्येक व्यक्ति को इस आंदोलन में एकत्रित होना होगा और प्रयास करना होगा। और SW 24 टीम के साथ हम भी हैं और हम लोग भी इस आंदोलन को और आगे बढ़ाएंगे और मेडिकल कॉलेज निश्चित रूप से खोलने के लिए प्रयासरत रहेंगे।
है। निश्चित ही अमित जी, आपने जो कहा कोरोना काल में बहुत ही भयावह स्थिति रही ज़िले में, और अगर मैं मेडिकल कॉलेज पहले यहाँ आ जाता, जैसे कि दो बार हमारी मुट्ठी से छूट करके चले गया, ये कहा जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। अगर ये पहले यहाँ स्थापित हो जाता तो हमको वो सारे संसाधन मिलते, वो स्वास्थ्य सुविधाएं मिलती, जिससे इस क्षेत्र की जो गरीब जनता है वो मौत के मुंह में जाने से बच जाती। काफ़ी मौतें हुई हैं और इसका दुख भी है हमें, लेकिन कहीं ना कहीं इस प्रकार की जो कमियां रहीं, जो हमारे जनप्रतिनिधि जुटा नहीं पाए, उसका खामियाजा इस क्षेत्र की जनता को भुगतना पड़ता है। अमित जी, आप खुद शिक्षा क्षेत्र से जुड़े हुए एक विद्वान हैं और आपने एक एग्रीकल्चर शिक्षा दे रही है आपकी कोचिंग, सनराइज कोचिंग। आप खुद देख रहे हैं कि ये क्षेत्र कृषि के नाम पे कितना ज़्यादा नाम, मतलब नामचीन रहा प्रदेश में और राज्य स्तर पे।
जी।
कॉटन में हम राष्ट्रीय स्तर पे एक अपना मकाम रखते हैं, लेकिन उसके बाद भी कृषि शिक्षा को ही ले लें, हम मेडिकल शिक्षा की बात करें, हम कृषि शिक्षा को ही ले लें।
बिल्कुल सही। जी।
हमारे यहाँ से एक सौभाग्य रहा या दुर्भाग्य रहा कि हमारे यहाँ से एक कसरा विधायक जो है वो कृषि मंत्री भी रहे, लेकिन जितने भी कार्यकाल रहा उनका कृषि महाविद्यालय को लेकर उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया, इसका आज तक किसी भी प्रकार का ना तो उनसे कोई वक्तव्य दिया गया, ना उन्होंने कभी ये बताने की कोशिश करी कि कृषि मंत्री होने के नाते मेरा दायित्व क्या था।
बिल्कुल सही। जी।
मात्र दो लाख रुपए की छूट, दो लाख रुपए की छूट, लेकिन जो आने वाली पीढ़ी है उन किसानों की, उस इस रिमोट एरिया की, इस ग्रामीण क्षेत्र की, उस उन बच्चों को क्या जवाब देंगे?
जी। बिल्कुल सही है पांडे जी, आपने बिल्कुल सही बात कही। मैं विगत 12 वर्षों से यह, अ, सनराइज कोचिंग चला रहा हूं, जो कि मूलभूत रूप से कृषि संकाय पर निर्भर है। कृषि शिक्षा की बात आपने की है तो मैं आपको बता दूं कि विगत 9 से 10 वर्षों से मैं निरंतर प्रयास कर रहा हूं कि हमारे मध्यप्रदेश में जो कि हमारा निमाड़ क्षेत्र खरगोन है, खरगोन जिले से सारे के सारे चयन होकर विद्यार्थी कृषि शिक्षा लेने के लिए पूरे मध्यप्रदेश में जाते हैं, लेकिन हमारे ही जिले की बेटियां सिर्फ इसलिए अन्य जिलों में नहीं जाकर पढ़ सकती क्योंकि उनके माता-पिता इस बात को अलाउ नहीं करते हैं, वो परमिशन नहीं देते हैं कि आप किसी अन्यत्र जिले में जाकर कृषि महाविद्यालय में कृषि स्नातक की उपाधि प्राप्त करें। हो सकता है कि वह भी आगे जाकर एक कृषि वैज्ञानिक बने।
इसी प्रकार से मेरा ये निवेदन है कि मेडिकल कॉलेज भी खुलना चाहिए और कृषि कॉलेज भी खुलेगा तो ये और ज़्यादा बेहतर होगा हमारी सभी बच्चों के लिए।
जी हाँ, हम भी यही कहना चाहते हैं बार बार कि हरिओम जी, इस क्षेत्र को आदिवासी बहुल कहा जाता है, बहुत बड़ा वर्ग है यहाँ आदिवासियों का, गरीब मजदूर वर्ग रहता है इस क्षेत्र में, पूरे निमाड़ क्षेत्र में, और इससे लगा हुआ अलीराजपुर झाबुआ जो क्षेत्र है वो भी आदिवासी, हंड्रेड परसेंट आदिवासी क्षेत्र है वो। मुख्यमंत्री जी ने भी बहुत सारी घोषणाएं कर रखी हैं, बच्ची के जन्म से लेकर उसकी शादी तक की घोषणा कर रखी है, उसकी शिक्षा की घोषणा भी कर रखी है, लेकिन उन्होंने ये कभी घोषणा नहीं करी कि बेटियों, निमाड़ की बेटियों, मैं तुम्हारे निमाड़ में ही वो सुविधा दे दूंगा कि तुम घर के पास ही कॉलेज में जाके पढ़ लोगे। हमारे यहाँ ना तो कोई श्रेष्ठ उच्च स्तर का कोई शिक्षा संस्थान है, ना ये हालत है हमारे यहाँ के आठ सब्जेक्ट की सीटें महाविद्यालय में फुल हो जाती हैं, वो बच्चियाँ बेचारी पढ़ नहीं पाती। ये स्थिति आप खुद आप जानते हैं, आप उस क्षेत्र से जुड़े हुए। उस स्थिति में हम, जैसे कि अभी अमित जी ने कहा, कृषि महाविद्यालय या मेडिकल कॉलेज या ऐसे संस्थान की जब हम एक कल्पना भी करते हैं तो हमको ऐसा लगता है कि हम हिमालय को खाली हाथ से चढ़ के और उतरने वाली बात कर रहे हैं। हरिओम जी।
सर, कभी आपने ये सोचा है कि खरगोन की ये हालत क्यों हुई है? वस्तु स्थिति एजुकेशन हो या फिर बिजनेस हो या कोई कंपनियां खोलने की बात हो, फैक्ट्रियां खोलने की बातें हो, खरगोन में क्यों नहीं हो पाया? उस चीज पे हमें सोचना चाहिए, क्योंकि अगर हम उस चीज को पकड़ लेंगे तो शायद सॉल्यूशन की ओर चले जाएंगे। सबसे बड़ा हमारा दुर्भाग्य रहा, खरगोन प्रॉपर का दुर्भाग्य रहा कि हमको विधायक भी चाहिए तो दूसरी जगह से मिल रहे हैं, सांसद चाहिए तो दूसरी जगह से मिल रहे हैं। हमारे यहाँ के अगर विधायक चुने भी गए हैं तो वो रिमोट विधायक चुने गए थे। अभी तक क्लियर शब्दों में कह रहा हूं कि वो रिमोट विधायक चुने गए। दबंग विधायक अभी वर्तमान में है, मैं तारीफ करूंगा उनकी, और वो ऐसे हैं कि कर सकते हैं, और मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूंगा इस चैनल के माध्यम से कि आप,
उन्होंने उन्होंने पत्र भी जारी किया है समर्थन में मेडिकल कॉलेज।
आप पत्र नहीं, आप बहुत पावरफुल हो सर, और आप डेफिनेटली कर सकते हो। और सांसद महोदय, दो दो सांसद, दोनों दबंग सांसद हैं, वो चाहें तो बहुत कुछ खरगोन के विकास के लिए कर सकते हैं। दोनों ही पार्टियां साथ में चल सकती है। हमारे कांग्रेस से कहा जाए तो रवि जी बहुत ही दबंग विधायक हैं, बीजेपी से सांसद भी दबंग है, सेंटर और स्टेट दोनों आपके पास हैं, तो क्यों नहीं आप हमारा डेवलपमेंट करवा सकते? इससे पहले, इससे पहले पुराने 50 साल का हम इतिहास उठा लें, दोनों सम्मा एक साथ पैरेलली कॉम्बिनेशन कभी ऐसा नहीं हुआ। और ये कॉम्बिनेशन इस बार है कि हमारे पास दोनों प्लेयर, दोनों साइड प्लेयर जो बैटिंग के अंदाज में कहा जाए तो एकदम सुपर डुपर है। मैं दोनों ही प्लेयर से कहूंगा, दोनों ही सम्मानीय व्यक्तियों से कहूंगा कि खरगोन की विकास की ओर चलें। बात आती है मुद्दे की कि यहां पर ना तो इंजीनियरिंग कॉलेज पहले कभी खुला, इंजीनियरिंग कॉलेज बोरावा चले गया, सबसे पहला फार्मेसी कॉलेज बोरावा चले गया, सबसे पहला बीएड कॉलेज बोरावा चले गया। अगर ये तीन कॉलेज खरगोन में होते तो आज कम से कम 600 से 700 बच्चे बाहर के आए हुए खरगोन में भी रहते, खरगोन में बिजनेस बढ़ता, खरगोन का डेवलपमेंट होता। वो कुछ हुआ नहीं। यहां पर ना तो कोई बड़ी फैक्ट्री के बारे में कभी सोचा गया। तो मैं इनसे ये अवश्य कहूंगा कि मेडिकल कॉलेज के साथ साथ आप हमारे क्षेत्र के दूसरे विकास की ओर भी ध्यान दें। खासतौर से एजुकेशन से बहुत सारा जुड़ा हुआ है और आप एजुकेशन को अगर आप बढ़ा देंगे तो डेफिनेटली खरगोन का विकास होगा।
सही कहा हरिओम जी आपने, अमित जी आपने, कि जो हमारा निमाड़ क्षेत्र है, जो खरगोन जिला भी है या खरगोन जिले से आसपास लगा हुआ निमाड़ क्षेत्र है, ये सामाजिक रूप से ही पिछड़ा रहा, अभी तक भी पिछड़ा रहा। आज़ादी के सत्तर इकहत्तर साल बाद तक हम ये कह सकते हैं। शिक्षा, रोजगार, औद्योगिक क्रांति, ऐसी कोई भी चीज़ें अभी यहाँ तक पूरी तरह से पैर पसार नहीं पाई। बहुत ही सार्थक चर्चा चल रही है आज के हमारे कार्यक्रम में, दोनों हमारे शिक्षाविद उपस्थित हैं और ये चर्चा अभी ब्रेक के बाद भी यूं ही जारी रहेगी। लेते हैं अभी फ़िलहाल एक छोटा सा ब्रेक, देखते रहिए SW 24 news Madhya Pradesh.
Netaji हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।
ब्रेक के बाद नेताजी हाजिर हो में आप सभी दर्शकों का एक बार हम पुनः स्वागत करते हैं। आज के हमारे कार्यक्रम में दो शिक्षाविद बैठे हैं जिनके इंस्टीट्यूट में, जिनके शिक्षा संस्थानों में इस रिमोट एरिया के कई गरीब परिवारों के बच्चे, कई किसान परिवारों के बच्चे शिक्षा लेकर राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम चमका चुके हैं। अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट में उन्होंने दाखिला लिया और आज वो और देश की प्रगति में अपना हिस्सा बटा रहे हैं। आज हम जब बात कर रहे हैं अमित जी प्रोग्रेस की, हमारे यहाँ पर किसी भी प्रकार के डेवलपमेंट की, वो चाहे अर्थ को लेकर के हो, उद्योग को लेकर के हो, शिक्षा को लेकर हो, समाज को लेकर हो, हमारे यहाँ पे इतनी प्रतिभाएं हैं, इतना सब कुछ है। और ये, ये हम नहीं बोल रहे हैं, ये इस प्रदेश के नेता पक्ष और विपक्ष के मंचों से कह चुके हैं, इस क्षेत्र की जो प्रतिभाएं हैं उसका लोहा मान चुके हैं। अग्रवाल परिवार से ही दो बच्चे हैं जो आईएएस हैं, या हाल ही में ये डेवलपमेंट हुआ है। ये प्रतिभाएं हैं और इनको स्वीकार भी किया गया है, लेकिन बार बार इनको स्वीकार करने के बाद नकार दिया जाता है। जैसे कि इस मेडिकल कॉलेज को लेकर के, तो आखिर क्या संघर्ष ही इस क्षेत्र की किस्मत बन गया?
देखिए, इतिहास जो भी रहा हो, लेकिन इतिहास पलटने के लिए संघर्ष की तो हमेशा आवश्यकता होती ही है। पांडे जी, मैं एक बात आपके सामने और स्पष्ट करना चाहूँगा कि हम जिस क्षेत्र को बिलोंग करते हैं ये आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र है।
और आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र में यहाँ पे पढ़ने वाला जो विद्यार्थी है, प्रतिवर्ष मेरे पास लगभग हज़ार से अधिक विद्यार्थी अध्ययन करते हैं और मैंने इस चीज़ को बहुत बारीकी से समझा है कि जो आदिवासी बाहुल्य का विद्यार्थी होता है, आर्थिक रूप से भले ही वो सक्षम ना हो, लेकिन उसकी तार्किक शक्ति और मानसिक स्थिति जो होती है वो बड़ी ही सुदृढ़ होती है। यदि ऐसा विद्यार्थी कृषि के शिक्षा में या फिर चिकित्सा के शिक्षा में यदि अध्ययन करे तो चयन होना भी सुनिश्चित है। और जो आज हमारा मूल मुद्दा है कि हमारे खरगोन ज़िले में एक मेडिकल कॉलेज खुलना चाहिए। देखिए, एक बहुत बड़ा ही आपको मैं बिल्कुल सुस्पष्ट शब्दों में अनुभव बताता हूँ कि यदि मेरे सामने मेरा रोल मॉडल होगा तो मेरे भीतर अंतरात्मा से वह रोल मॉडल की तरह बनने के लिए एक प्रेरणा जागृत होगी। यदि आज हमारे आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र का विद्यार्थी या हमारे संपूर्ण खरगोन जिले का विद्यार्थी यदि हमारे जिले में एक मेडिकल कॉलेज को आते जाते देखेगा तो वो अपने मन में एक स्वप्न पैदा करेगा, एक स्वप्न जगाएगा कि क्यों ना मैं भी इस मेडिकल कॉलेज में चयनित हो जाऊं। तो यह मेडिकल कॉलेज का जो सपना है, जो हम चाह रहे हैं आप सभी हम लोग मिलकर इसे आज एक प्रारंभीकरण मानना चाहिए। ये एक शुरुआत है संघर्ष की। तो संघर्ष तो हमेशा आवश्यक होगा और इसे थमने नहीं देना है जब तक कि इसे ज़मीनी रूप पर हम लोग ज़मीनी तौर पर नहीं देख लें। तो मेरा तो सिर्फ आप सभी लोगों से यही करबद्ध निवेदन रहेगा कि इसका प्राकट्यकरण तो हो चुका है, लेकिन अंततः इसका निर्माण भी होना चाहिए और उस विद्यार्थी को जो हमारे खरगोन जिले का है उसे एक स्वप्न और देखने के लिए मजबूर करना चाहिए कि हमारे बेटे तो इस मंजिल को देख और एक डॉक्टर बनने का सपना देख, ताकि हमारे क्षेत्र की जनता को और अच्छे से चिकित्सा सुविधा मुहैया हो सके।
सच सच कहा आपने, इस क्षेत्र की जो प्रतिभाएं हैं उनके लिए एक रोल रोल मॉडल स्थानीय स्तर पर चाहिए और ये मेडिकल कॉलेज जो अगर यहाँ पे खुल जाता है तो एक, एक सजीव रोल मॉडल उनके सामने होगा और कहीं ना कहीं वो मन में छुपी जो इच्छाएं हैं, अभिलाषाएं हैं, उस रोल, रोल मॉडल को देख करके वो प्रकाश में आएंगी, आगे बढ़ेंगी और क्षेत्र का नाम रोशन होगा और उन प्रतिभाओं का भी दमन नहीं होगा जो अपने मन में एक सपना पाल रहे हैं, उन गरीब परिवारों के बच्चों के मन में एक जो सपना है। और हम आपको भी साधुवाद देंगे, हरिओम जी आपको भी और अमित जी आपको भी, कि आपने ये जो है एग्रीकल्चर और चिकित्सा शिक्षा और अन्य विषयों को लेकर के आपने जो इंस्टीट्यूट डाल रखे हैं उसके माध्यम से इस क्षेत्र के गरीब परिवारों की जो प्रतिभाएं हैं काफ़ी कम खर्च में वो शिक्षा प्राप्त करके अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट में दाखिला ले रही हैं और इस क्षेत्र का नाम रोशन कर रही हैं। तो हम इसके लिए आप दोनों को साधुवाद देते हैं। हरिओम जी, आप चिकित्सा शिक्षा के, के क्षेत्र से भी जुड़े हुए हैं, आपके यहाँ के कई बच्चे हैं जो आज नीट क्लियर करके आज चिकित्सा संस्थानों में वो डॉक्टर्स बनने के लिए आगे बढ़ रहे हैं।
जी।
तो किस प्रकार से आप ये कर पा रहे हैं और आप कहाँ तक उपयुक्त मानते हैं? अगर ये चीज़ें आती हैं तो डेवलपमेंट चिकित्सा शिक्षा के क्षेत्र में और बढ़ेगा, बच्चे और उत्सुक होंगे, जैसा कि अमित जी ने भी बताया।
सर बेसिकली अगर आप ध्यान देंगे तो मैं अगर पिछले साल के मेरे यहाँ के रिजल्ट की बात करूँ तो पांच बच्चे मेरे इंस्टीट्यूट से सिलेक्टेड हुए थे नीट में। मात्र एक इंस्टीट्यूट की बात कर रहा हूँ खरगोन के मेरे। अगर हम प्रॉपर पूरे खरगोन जिले की बात करें तो एवरेजन 30 टू 40 स्टूडेंट्स मेडिकल में सिलेक्टेड होते हैं, क्योंकि हमारा आदिवासी एरिया है तो उसका भी हमें एक सपोर्ट मिलता है। बहुत सारे बच्चे आदिवासी बेल्ट से बिना किसी बड़ी कोचिंग इंस्टीट्यूट की हेल्प के स्वयं के अध्ययन से कई बार सिलेक्ट हुए हैं। और बहुत बड़ा एरिया है हमारा, बड़वानी तक बिलोंग्स करते हैं हम लोग, तो 30 से 40 बच्चों का सिलेक्शन होना, और अभी जनरली जितने भी मेडिकल कॉलेज खुल रहे हैं उसमें 100 सीट अलॉट की जा रही है, और 100 सीट में से आप देखिए कि 50% नियर टू 40 टू 50% सीट khargone प्रॉपर से ही भराई जा सकती है। तो हमारे बच्चों को बाहर नहीं जाना पड़ेगा। सबसे बड़ी बात तो ये हो जाएगी कि हमारा बच्चा दूसरे शहर में रहेगा, दूसरे शहर में परेशानी उठाएगा, वो होगा ही नहीं। अगर लोकल में ही उसे कॉलेज मिल जाएगा, घर में रहते हुए स्टडी कर पाएगा, ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट होगा हमारे बच्चों के लिए। दूसरी चीज़ जैसे अमित जी ने बोली कि किसी चीज़ को देख के प्रेरणा मिलती है। जब मेडिकल कॉलेज सामने होगा तो जो भी हमारा सिलेक्शन रेशो है वो शायद दुगना हो जाएगा। अभी जो वर्तमान का सिलेक्शन रेशो है वो दुगने पे पहुंच जाएगा, और हमारे क्षेत्र को जो आवश्यकता है उसके अनुसार हमें डॉक्टर्स मिल पाएंगे, और ये डॉक्टर्स हमारे फ्यूचर को संवार पाएंगे। आने वाले दिनों में जो एक पेंडेमिक आई है, ऐसी कई पेंडेमिक आ सकती हैं, और जितने ज़्यादा डॉक्टर्स हमारे एरिया के होंगे वो हमारे एरिया को अच्छे से समझ पाएंगे। तो मैं पुनः कहूँगा दोनों ही पक्ष विपक्ष के नेताओं से, जनता से कि इसे एक जन आंदोलन का रूप दें और एज सुन एज पॉसिबल इसको खरगोन के लिए अलॉट करवाएं और खरगोन में इसे इस्टेब्लिश करवाएं। मैंने पहले भी कहा था, हॉस्पिटल के साथ मेडिकल कॉलेज का रिलेशन होता है। पढ़ाई तो आप ऑनलाइन भी कर सकते हो पूरी मेडिकल की, पर प्रैक्टिस कैसे करोगे? पढ़ाई तो आप ऑनलाइन भी कर लोगे, पर प्रैक्टिस कैसे करोगे डॉक्टर बनने के बाद? और प्रैक्टिस के लिए सबसे बड़ा हॉस्पिटल की जरूरत होती है, और जो खरगोन हॉस्पिटल दे सकता है, खरगोन बड़वानी में इतना बड़ा कोई दूसरा हॉस्पिटल नहीं है खरगोन को छोड़ के। तो पुनः कहूंगा कि हमारा मेडिकल कॉलेज हमें ही मिले, और हमारा नहीं, ये पूरे जिले का है, बड़वानी वालों का भी है, क्योंकि बड़वानी हमारा ही है, हम ही बड़वानी वालों के हैं। महेश्वर कोई अलग नहीं है, मंडलेश्वर कोई अलग नहीं है, वो हमारा ही है और हम उनके हैं। तो कॉलेज हमें बाकायदा जो बच्चों की प्रैक्टिस को ध्यान में रखते हुए खरगोन में बनना चाहिए।
हरिओम जी, खरगोन में मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर संघर्ष चल ही रहा है और आपने यहाँ की जो संभावनाएं हैं वो भी बताई और एक बहुत ही आपने सुखद आंकड़ा बताया कि जो प्रदेश की 100 सीटें होती हैं उसमें कम से कम 30 बच्चे जो है हमारे निमाड़ क्षेत्र से सहभागिता करते हैं चिकित्सा शिक्षा के क्षेत्र में। ये बहुत बड़ा आंकड़ा है और बहुत ही चौंकाने वाला आंकड़ा है। हम इसमें और भी प्रगति कर सकते हैं। आप खुद ही सोचिए कि अगर जैसे रोल मॉडल की बात की हमारे यहाँ विद्वानों ने अभी, रोल मॉडल के रूप में अगर चिकित्सा शिक्षा संस्थान खरगोन जिला मुख्यालय पर हो तो क्या इस ज़िले में, इस आसपास के क्षेत्र में उन प्रतिभाओं को इस, इस इससे और ज़्यादा जोड़ने का मौका मिलेगा, उनके मन की अभिलाषाएं और बढ़ेंगी, वो एक दुगने उत्साह के साथ में इस ओर आकर्षित होंगे। और ये जो 30 का आंकड़ा है, 30% का हमारा प्रदेश में सीटों को, इसको हम बढ़ा करके 50 तक ला सकते हैं। और ये संभावना ही नहीं, ये फैक्ट हो सकता है, बशर्ते कि जल्द से जल्द मेडिकल कॉलेज की स्थापना हो। अमित जी, संघर्ष समिति इस, इसको इसको लेकर के एक जन जन आंदोलन तैयार भी कर रही है, विचार विमर्श कर रहा चल रहा है, लोगों के विचार इकट्ठे किए जा रहे हैं इसके समर्थन में। आप दोनों भी इस संघर्ष समिति से जुड़े हुए उसका हिस्सा हैं। अमित जी, और अभी क्या प्रयास बाकी हैं इस निर्माण को लेकर के, इसकी स्वीकृति को लेकर के, जिनको संघर्ष समिति करने जा रही है
देखिए, किसी भी संघर्ष,
या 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 होना चाहिए?
देखिए पांडे जी, मैं एक चीज़ स्पष्ट करूं आप लोग आपको कि किसी भी संघर्ष को यदि अंततः आपको उसे सफल करना है तो हमें सबसे पहले हमारे युवाओं को लेकर साथ में चलना होगा। हमारा जो यूथ है, जो युवा है, वो युवा, चूँकि हम लोग कोचिंग संचालक हैं इसलिए हम बेहतर तरीके से जानते हैं कि जिन युवाओं को हम पढ़ाते हैं या जो विभिन्न महाविद्यालयों में पढ़ते हैं, ये सभी युवाओं में इतनी शक्ति होती है कि यदि यह एकजुट हो जाएं और यदि यह ठान लें तो निश्चित रूप से कोई भी पक्ष हो या विपक्ष हो, सभी को ये बात माननी पड़ेगी। तो संघर्ष समिति का सबसे प्रथम उद्देश्य यही है, यही होना भी चाहिए कि सभी लोग एक जाजम पे आ जाएं, एक जगह एकत्रित हों और एक जगह एकत्रित होकर मानसिकता एक एक सभी लोगों की एक जैसी होना चाहिए कि यहाँ पर राजनीतिकरण थोड़ा यदि नहीं हो इस चीज़ का, क्योंकि देखिए अगर यह अंततः नहीं हुआ तो यह, जैसा कि सर ने बताया, हमारे हरिओम सर ने, कि कहीं ऐसा ना हो कि यह मुद्दा भी राजनीति की भेंट चढ़ जाए। तो संघर्ष समिति में चूंकि हम लोग भी हैं और मैं बाकी सभी सदस्यों से भी आह्वान करूंगा कि हम सभी एक जाजम पर आ जाएं, पक्ष विपक्ष क्या आयु वर्ग सभी लोग एक साथ जुड़ जाएं, भिड़ जाएं और सोचें कि चाहे कुछ भी हो जाए हमें एक मेडिकल कॉलेज हमारे खरगोन को देना ही होगा। तो निश्चित रूप से निकट भविष्य में हम एक बहुत बड़ा हम एक मेडिकल कॉलेज हमारे खरगोन में देखें।
हरिओम जी, जैसा कि अमित जी ने अभी बताया कि एक आवाज़ बने, बुलंद आवाज़ बने, उसमें कोई जाति या राजनीति या वर्ग या आयु कोई भेद ना हो, सिर्फ एक ही आवाज़ हो कि खरगोन जिला मुख्यालय पे मेडिकल कॉलेज जल्द से जल्द चाहिए और इसकी स्वीकृति होना चाहिए।
जी।
हरिओम जी, और क्या प्रयास होना चाहिए इसके लिए, क्योंकि काफ़ी प्रयास चल रहे हैं और एक बड़ा आंदोलन खड़े हो रहा है, सोशल मीडिया पे आज खड़ा हो चुका है। शहर में इस चीज़ को लेकर काफ़ी जोरों से विचार विनिमय हो रहा है और सब सकारात्मकता की ओर ही बढ़ रहे हैं। राजनेता भी जो हैं वो पक्ष के हों या विपक्ष के हों, वो जनता की जो आवाज़ है उसके दबाव में कहीं ना कहीं एक मंच पे आते जा रहे हैं। फिर भी क्या कुछ थोड़ी और कसर है और क्या होना चाहिए आपके हिसाब से?
देखिए सर, अभी वर्तमान में तो लॉकडाउन के कारण हम जमीनी स्तर पर आके ज़्यादा नहीं कर पा रहे हैं। अभी जो कुछ भी चल रहा है वो सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से हम आवाज़ उठा पा रहे हैं, पर जैसे ही लॉकडाउन खुलता है हम लोगों के पास एक बड़ा क्राउड है। जितने भी कोचिंग संस्थान है, जैसे कि अमित सर khargone कोचिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं, मैं उसमें एक मेंबर के रूप में हूँ, ठीक है। हम लोग सभी कोशिश करेंगे कि जितने भी कोचिंग संस्थान में बच्चे हैं उनके थ्रू और दूसरे जो हमारे राजनीतिक दल हैं उनके जो हमारे मेंबर्स हैं उनको, सामाजिक कार्यकर्ता हैं उनको, सबको साथ में लेकर जमीनी स्तर पर हम उसके लिए आंदोलन करेंगे। करना भी जरूरी है क्योंकि ये मौका छूट गया तो फिर हाथ नहीं आएगा।
सही।
ये हमारे पास जो वर्तमान समय है इसमें इस मुद्दे को हमें उठाना है, क्योंकि दोनों ही पक्ष और विपक्ष के नेता अभी हमारे पास दबंग हैं। दोनों पे अगर हम प्रेशर क्रिएट करेंगे, उनसे रिक्वेस्ट करेंगे तो डेफिनेटली ये इस वक्त पॉसिबिलिटीज है। हमने फ्यूचर नहीं देखा है कि फ्यूचर में क्या राजनीतिक परिस्थितियां होगी, क्या समीकरण होंगे। अभी जो समीकरण है वो ये कहते हैं कि अगर आप प्रेशर क्रिएट करेंगे तो डेफिनेटली खरगोन में मेडिकल कॉलेज आ सकता है। तो हमारा पुनः पूरी खरगोन की जनता से भी अनुरोध रहेगा कि ये आप केवल और केवल ये इसे एक राजनीतिक मुद्दा ना समझें। फ्यूचर में आपके परिवार में भी मेडिकल की जरूरत पड़ेगी, तब आप इसको आंदोलन बनाएंगे क्या? नहीं, अभी आप हमसे जुड़िए, अभी आप हमारे आंदोलनों से जुड़िए, तो उससे क्या होगा कि फ्यूचर में अगर आपको जरूरत पड़ेगी तो आपके पास उपलब्ध रहेंगे साधन। तो जब भी फिजिकली हमारे आंदोलन चालू होंगे उसके प्रति, तो आप लोगों से भी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप उसमें सीधे-सीधे फिजिकली जुड़े। सोशल मीडिया अपनी जगह है, बट जब तक हम जमीन पर नहीं उतरेंगे तब तक उस चीज का एहसास नहीं होगा।
खरगोन मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर जो विचार आप सुन रहे हैं अभी पे, कहीं ना कहीं इन विचारों से एक बड़ा, एक बड़ा आंदोलन खड़ा हो रहा है और आने वाले समय में कोरोना काल के बाद ये जब आंदोलन जब सड़कों पर उतरेगा तो इसका जो आकार होगा, इसका जो स्वरूप होगा, निस्संदेह उस स्वरूप को देखकर ही जो राजनीतिक लोग हैं वो अपने विचारों को बदलेंगे, उसमें जो भी थोड़ी कसर है वो बदल डालेंगे। और हम तो यही कहेंगे कि आज एक जन, जनशक्ति जो तैयार हो रही है, एक जो जन इच्छा तैयार हो रही है, उसके अनुरूप चलते हुए सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों नेताओं ने खड़ा होकर के एक स्वर में बोलना चाहिए कि मेडिकल कॉलेज जिला मुख्यालय पर ही हो, क्योंकि भौगोलिक रूप से और सभी प्रकार से ये सुनिश्चित हो चुका है कि जिला मुख्यालय पर अगर मेडिकल कॉलेज की स्थापना होती है तो वो संसाधनों के साथ होगी। कई और सारे उनको जो सोर्स चाहिए, जो सारी उच्च चिकित्सा शिक्षा के लिए जो भी संसाधन चाहिए वो यहाँ सुलभ हो सकेंगे। और एक बहुत बड़ी बात हुई, जैसे कि हरिओम जी ने अभी बताया मेडिकल कॉलेज का इतिहास, तो मैं भी ये कह सकता हूँ कि मध्यप्रदेश के मेडिकल कॉलेज के इतिहास में ये पहली मेडिकल कॉलेज होगी जिसकी स्थापना के लिए पहले से लोग देहदान को तैयार हो गए हैं। और एक ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी इच्छा शक्ति है इस क्षेत्र के लोगों की जो चाहते हैं कि मेडिकल कॉलेज यहीं हो, इसीलिए वो अपनी देहदान के लिए भी तैयार हैं। साथ ही बहुत सारी चीज़ों के लिए वो समर्पित करने को तैयार हैं। और इस चीज़ को शासन में बैठे हुए लोगों को मानना चाहिए, सत्ता में बैठे लोगों को इन चीज़ों को स्वीकार करना चाहिए समय रहते, क्योंकि यहाँ आए मेहमानों ने ये भी स्पष्ट कर दिया है कि अगर इस क्षेत्र में, इस कार्य में कोई रुकावट आती है तो उसको मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा और समय आने पर इसके परिणाम भी उनको भुगतना पड़ेंगे। और आज भी हमारे बीच जो जो दो दो शिक्षाविद आए, उन्होंने स्पष्ट किया कि आखिर इस मेडिकल कॉलेज के खरगोन जिला मुख्यालय पर स्थापना होने से क्या फ़ायदा होगा। इस क्षेत्र की वो गरीब जनता, आदिवासी, अनुसूचित जनजाति, जनजाति की जो जनसंख्या है, जिसको लेकर के हमेशा आंसू बहाते रहे हैं राजनीतिक लोग, उन आंसुओं का बहाना बंद करें और ये स्वीकृति दें, ताकि वो जो इच्छा, अगर सचमुच वो इच्छा रखते हैं इस क्षेत्र के लोगों के विकास की, आने वाली पीढ़ियों के विकास की, इस क्षेत्र के बेटियों के विकास की, तो ज़रूरी है कि वो इस क्षेत्र में खरगोन जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज स्थापना को जल्द से जल्द स्वीकृति दे। और ये इस क्षेत्र की भलाई के लिए होगा और उनके भी विकास के लिए होगा। ये हमारे ओर से एक राय है जो कि एक आम राय बन रही है, उसको ही हम प्रकट कर रहे हैं। जाते जाते मैं अंतिम सवाल अमित जी आपसे करना चाहूँगा। आप कोचिंग इंस्टीट्यूट, जो डिस्ट्रिक्ट कोचिंग इंस्टीट्यूट है, उसके आप प्रेसिडेंट भी हैं और आपने आज एक समर्थन भी जाहिर किया संघर्ष समिति को लेकर के, इसके लिए आपको बधाई और साधुवाद। और जिस प्रकार से आपने युवाओं की एक सहभागिता को बोला कि युवा शक्ति सच है, युवा शक्ति जहाँ जुड़ती है वो कार्य क्षणों में मतलब बोलना चाहिए सफलता की ओर बढ़ जाते हैं। तो अब जाते जाते मैं आखिरी उसमें आपसे यही पूछना चाहूँगा कि इसकी स्थापना को लेकर एक संकल्प आपका क्या है?
देखिए, इसकी स्थापना को लेकर एक संकल्प जो हमारे मन में, हमारे हृदय में है, हम सब लोगों ने यही संकल्प लिया है। क्योंकि जैसा कि आपने बताया कि मैं जिले जिले एसोसिएशन का, कोचिंग एसोसिएशन का जिला अध्यक्ष हूँ, आदरणीय श्री हरिओम सर हमारे संरक्षक के पद पर हैं। हम सभी लोगों ने यह संकल्प लिया है, चूँकि सारी कोचिंग संस्थान हमारे साथ में हैं, तो हम लोगों का यह दृढ़ संकल्प और निश्चय है कि अंत समय तक यदि यह मेडिकल कॉलेज नहीं खुल खुलता है, यह हम दृढ़ संकल्पित हैं इसको लेकर, यदि नहीं खुलता है तो कोविड के बाद जब लॉकडाउन खुलेगा तो पूरे युवा, पूरे यूथ हम लोग रोड पर आएंगे और संघर्ष भी करेंगे और आंदोलन का रूप भी इसको देंगे। और जो भी वर्तमान की जो हमारी सरकार है या फिर इसके पहले विपक्ष में भी जो सरकारें रही है, दोनों को इसका भुगतान आगे भविष्य में करना होगा और इसके लिए हम दृढ़ संकल्पित हैं। तो करबद्ध निवेदन भी है पूरी जनता का और सभी लोग ये चाहते हैं। और सर ने कितनी अच्छी बात कही कि चिकित्सा की आवश्यकता हर घर में, देखिए शिक्षा और चिकित्सा इन दोनों के बगैर आपका जीवन संभव ही नहीं है। यदि आप जीवित हैं तो आपको शिक्षा की आवश्यकता परम होगी और यदि आप वास्तव में जीवित हैं तो आपको चिकित्सा की आवश्यकता होगी ही होगी। तो आप क्यों नहीं चाहेंगे कि आपके व्यक्ति के लिए एक मेडिकल कॉलेज यहाँ पर हो जहाँ जो सर्व सुविधा युक्त हो, जिसमें चिकित्सीय सारे उपकरण मौजूद हो और आपको किसी अन्य बड़े ज़िले की ओर अग्रसर नहीं होना पड़े। तो हम दृढ़ संकल्पित हैं इसके लिए, युवाओं के साथ, प्रति घर के प्रति व्यक्ति के साथ। जब तक यह नहीं बनता हम पूर्ण रूप से संकल्पित रहेंगे।
बहुत अच्छी बात कही आपने कि अगर आप जीवित हैं तो शिक्षा मनुष्य के लिए ज़रूरी है और जीवित रहना चाहते हैं तो चिकित्सा शिक्षा उसके लिए ज़रूरी है। हरिओम जी, जाते आते मैं अंतिम कमेंट्स आपसे चाहूँगा।
देखिए सर, मैं तो इस आपके चैनल के माध्यम प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री माननीय शिवराज जी चौहान, जिन्हें हम अपने प्यार से मामा जी कहते हैं, पहले तो धन्यवाद दूंगा कि आपने अपने शासनकाल में 15 मेडिकल कॉलेज अलॉट कर दिए हैं और एक 15 के बाद 16वें नंबर का मेडिकल कॉलेज खरगोन में हो जाए तो ये हमारे लिए खुशी का विषय होगा। मेडिकल कॉलेज खरगोन में आएगा, उसकी एक इंपॉर्टेंसी बताता हूँ, छोटी सी इंपॉर्टेंसी लाइफ कैसी गुजरी है। 20 दिन पहले की बात है, मैं मेरी भांजी के लिए खरगोन में प्लाज्मा नहीं मिला मुझे, रात में इमरजेंसी में इंदौर लेकर जाना पड़ा और एडमिट करना पड़ा। ये खरगोन की वस्तु स्थिति है। अगर मेडिकल कॉलेज खरगोन में होगा तो ऐसी छोटी-छोटी चीजों के लिए हमें बड़े शहरों की ओर मूवमेंट नहीं करना होगा। दोनों ही पक्ष विपक्ष के नेताओं से पुनः आग्रह है कि आप लोग इस मुद्दे को गंभीरता से लें और जनता के पक्ष में अपना निर्णय दें। Thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों अतिथियों का। सनराइज कोचिंग इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर अमित राणे जी, BKG के डायरेक्टर हरिओम गुप्ता जी, आप दोनों शिक्षाविदों का हम बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। नेताजी हाजिर हो में आज सिर्फ इतना ही, आगे आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दें, नमस्कार।
नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।